आपने मटर पनीर की सब्ज़ी तो बहुत खाई होगी, क्या मटर पनीर टिक्की खाई है? तो चलिए चलते हैं, बहुत ही आसान और बहुत ही टेस्टी ये मटर पनीर की टिक्की आपको बहुत पसंद आएगी, इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। और वीडियो शुरू करने से पहले चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। तो इस आसान और टेस्टी रेसिपी के लिए चलिए चलते हैं। सबसे पहले हम एक कप मटर को इस तरह से बॉयल करके पका लेंगे। इसमें नॉर्मल पानी में हमने इसे पका लिया। अगर सीजन में ना हो तो आप फ्रोजन मटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये देखिए मटर हमारी पक चुकी है, इसका पानी पूरा निकाल देंगे, हम एक्सट्रैक्ट कर देंगे। और अब इसे चलते हैं थोड़ा स्पाइसी बनाते हैं। इसके लिए एक पैन में हमने डाला थोड़ा सा ऑयल। मैंने तो यूज किया सरसों का तेल क्योंकि ये हमारे घर का होता है, शुद्ध होता है। आप जो भी ऑयल खाना पसंद करते हो वो कर सकते हैं। और इसमें हमने डाल दिया हाफ टी स्पून जीरा, इसे क्रैकल होने देंगे। और अब इसमें ऐड कर देंगे दो टेबल स्पून लहसुन और अदरक फाइन चॉप किया हुआ। और लहसुन को लाइट ब्राउन होने तक हम भून लेंगे। और फिर इसमें हम ऐड करेंगे ग्रीन चिली। ये हमने दो से तीन हरी मिर्ची डाली है, आप चाहें तो एक आध बढ़ा सकते हैं या नहीं भी डाल सकते हैं, जैसा आपका प्रेफरेंस हो। और इसे जो है देखिए जब भुन गया तो हम डाल देंगे ये अपनी बॉयल की हुई मटर। और इसमें डाल देंगे हम टेस्ट के अनुसार नमक। और साथ में ही ऐड कर दिया ये हाफ टी स्पून अमचूर पाउडर, आधा टी स्पून हम डालेंगे इसमें चाट मसाला। और इसे अच्छे से भून लेंगे और मिक्स कर लेंगे क्योंकि मटर हमारी पकी हुई है तो ये जो है आसानी से बहुत जल्दी क्विकली ये बन जाएगा। और इसे मैसर के हेल्प से इस तरीके से हम क्रश कर लेंगे। इसे पीसना नहीं है, इस मिक्सचर को मिक्सर में मत डालिएगा, बहुत ज़्यादा इसे मैसी नहीं करना है, हमें इसे थोड़ा सा दरदरा ही रखना है। तो इस तरीके से जो है हमने इसे मैश कर लिया और ये देखिए बहुत ही अच्छी हमारी फिलिंग रेडी हो गई है। और इसे अब जो है हम थोड़ी सी फ्रेश कटी हुई धनिया डाल देंगे और उसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिलिंग हमारी रेडी हो गई है, इसे ठंडा होने के लिए रखते हैं। तब तक अब बनाते हैं हम एक बहुत ही टेस्टी चटनी। और आज हम बना रहे हैं इसके लिए हरे आम की चटनी। ये कच्चा आम मिल गया, अगर नहीं हो सीजन में तो नॉर्मल ग्रीन चटनी आप धनिया पुदीना या धनिया की ही डाल करके बना सकते हैं। उसमें थोड़ा सा नींबू स्क्वीज कर दीजिएगा, लेकिन मुझे मिल गया तो इसलिए इसके साथ थोड़ी चटपटी चटनी अच्छी लगती है। और इसमें डाल दिया हमने एक कप धनिया, स्वादानुसार नमक, दो हरी मिर्ची और एक इंच टुकड़ा अदरक का और तीन चार कलियां लहसुन की, और इसे ग्राइंड कर लिया। देखिए एक बहुत ही बढ़िया चटनी हमारी चटपटी इसके साथ सर्व करने के लिए रेडी हो गई है। और अब आगे जो है हम एक ब्रेड का ब्रेड क्रम्ब बना लेंगे।
और इसे जो है फाइन जो है ग्राइंड कर लेंगे इस तरीके से और ये हमारा ब्रेड का ब्रेड क्रम रेडी है। और इसमें 200 ग्राम अब हम पनीर ग्रेट करेंगे। इसे बहुत ही अच्छी ग्रेट करने से अगर आप मसलेंगे ना तो जो है कहीं बड़ा क्रम रह जाएगा और कहीं छोटा और एक तरीके से ग्रेट करने से जब आगे जो है हम इसे मैश करेंगे तो उसे बहुत ही आसानी होगी। तो ये जो है हमारा फिलिंग रेडी ही है और साथ में कवरिंग के लिए भी हमने पनीर ग्रेट कर लिया है। और इसमें अब ऐड कर देंगे हम एक टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर या मैदा और वन फोर्थ टी स्पून नमक। और इसे जो है हम अच्छे से मैश करके एक इसका सॉफ्ट सा डो टाइप का हम बना लेंगे। अगर ये ज़्यादा जो है इसमें मॉइस्चर लगता है तो एक ब्रेड का ब्रेड क्रम और डाल सकते हैं या अगर मेज़रमेंट से देखेंगे तो दो टेबल स्पून। लेकिन कोशिश ये करें कि इसमें बहुत ज़्यादा ब्रेड या कॉर्नफ्लोर डालने की ज़रूरत ना पड़े। अगर पनीर में मॉइस्चर ज़्यादा है तो पहले ही जो है इसे किसी कॉटन क्लॉथ या किसी चीज़ से जो है इसका मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर दें। और ये जो है बहुत ही अच्छा सॉफ्ट सा हमारा डो रेडी हो गया है। और जब हमारा ये मिक्सचर रेडी हो गया है तो हम जो है इसके छोटे छोटे बॉल या छोटे नींबू के साइज़ का हम बना लेंगे। इक्वल साइजेज में हम डिवाइड कर लेंगे। ये 200 ग्राम पनीर में टोटल नाइन जो है अच्छे साइज़ का टिक्की रेडी हुआ था। ये बिल्कुल परफेक्ट मेज़रमेंट है कि 200 ग्राम पनीर में वन कप मटर और इसमें बन जाएँगी नाइन टू टेन टिक्कीज। तो ये जो है बॉल हमारा रेडी हो गया है और चलते हैं फिलिंग के लिए। तो इसे अब जो है बॉल को हल्का सा हम फ्लैट करेंगे और इसमें डाल देंगे एक टेबल स्पून अपना फिलिंग। देख सकते हैं कि हाथों के हेल्प से इस तरीके से हमने फ्लैट कर लिया और इसे जो है जनरस अमाउंट में इस तरीके से बहुत ज़्यादा ओवर फिल भी नहीं करेंगे, नहीं तो ये जो है पूरी तरीके से कवर नहीं हो पाएगा। और इस तरीके से हम जो है इसे क्लोज करते हुए सील कर देंगे। जेंटली इसको हैंडल करना होगा और सील करने के बाद हल्का सा इसे फ्लैट कर देंगे और देखिए हमारी ये टिक्की रेडी हो गई है। इस तरीके से हम जो है अपने इस सारी जो है टिक्कियों को रेडी कर लेंगे एक साथ और फिर जो है हम इसे चलते हैं सेकने के लिए। और इसको सेकने के लिए यूज़ करेंगे हम देसी घी। और देसी घी जो है आप मस्ट ट्राई है कि इसे जो है सेकने के लिए देसी घी ही यूज़ करिएगा, उससे फ्लेवर और टेस्ट दोनों ही बहुत एनहेंस हो जाते हैं। और टिक्कियों को इस पर रख देते हैं और पनीर बहुत ही कम जो है ऑयल इसमें एब्जॉर्ब होगा या घी तो ज़्यादा जो है परेशानी की बात नहीं है कि बहुत ज़्यादा ऑयल या इसमें कोई भी तेल कंज्यूम हो रहा है। और एक तरफ़ जो है लाइटली ब्राउन हो जाएगा तो दो से तीन मिनट सेकने के बाद में फिर दूसरे तरफ़ हल्का सा हम टर्न कर देंगे इस तरीके से जेंटली। और दोनों तरफ़ जो है हम सेक लेंगे। टिक्कियाँ हमारी रेडी हो गई हैं।
और देख सकते हैं कि दोनों तरफ़ कितना बढ़िया टेक्सचर आया है। और इसे चलते हैं सर्व करने के लिए। प्लेट में हम रख लेते हैं अपनी जो रेडी की हुई ग्रीन चटनी। और अगर आपके पास इमली की या जो है कोई मीठी चटनी हो, नहीं तो टोमेटो सॉस जो भी प्रेफर करते हो, उसे लगाएँगे और फिर जो है इन टिक्कियों को एंजॉय करेंगे। देखिए कितनी टेस्टी और कितनी बढ़िया अपीलिंग जो है मटर पनीर टिक्की रेडी हो गई है। एक मैं जो है आपको कट करके दिखाती हूँ। फ्रेंड्स, इस टिक्की को ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही टेस्टी और हर किसी को ये पसंद आती है। मेरे घर में ये रेगुलर बनती है, सीज़न में जब भी मटर का होता है, फ्रेश मटर से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो देख सकते हैं कितनी बढ़िया फीलिंग है और साथ में बहुत टेस्टी। तो कैसी लगी रेसिपी? फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ। Good bye friends, take care, thank you for watching, thank you for subscribe.